नमस्कार मेरे प्यारे किसान साथियों, स्वागत है आपका आपके ही अपने YouTube channel Sadabad kesari पर। मैं हूं सोनू चौधरी। दिनांक आज 5 जनवरी 2024 दिन शुक्रवार का हो चुका है। किसान साथियों, इस वीडियो के माध्यम से आज आपको एक से एक बढ़कर धमाकेदार खुशखबरी मिलने वाली है, तो बिना स्किप किए वीडियो को अंत तक देखिएगा। और जिन किसान साथियों ने अभी तक अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इससे क्या होगा, जब भी हमारे द्वारा यूट्यूब पर कोई भी ताज़ा तरीन गतिविधि, आलू से संबंधित आलू भाव, किस मंडी में कहाँ पर तेज़ी देखी गई और किस तरीके से आप आलू के अच्छे दाम जो हैं ले सकते हैं, ये सारी जानकारियाँ आपको वीडियो के माध्यम से परस्पर मिलती रहेंगी। तो ऑल बेल आइकन को ऑल पर हिट जरूर कर लीजिएगा। तो किसान साथियों, सबसे पहले एक बड़ी खबर खबर से आपको रूबरू करवाते हैं। बड़ी खबर है फर्रुखाबाद से। फर्रुखाबाद से दो रैक जो हैं जोरहट और जो है असम की डिब्रूगढ़ मंडी के लिए प्लेस हुई हैं और इससे जो फर्रुखाबाद और कन्नौज में आलू किसानों का जो आलू कम रेटों पर बिक रहा था, अब उसमें जो है 50 से 100 रुपये प्रति कट्टा की तेजी आने की पूरी संभावना है। और ऐसे ही बाजार में अब ऑक्शन शुरू हो गया है, तो ऑक्शन से भी एक बड़ी राहत इस समय पर कच्ची खुद आलू के किसानों को मिल रही है। ऐसा ही स्थिति पंजाब के किसानों के साथ है। पंजाब से भी वेस्ट बंगाल के लिए दो रैकें जो है आलू की वो प्रस्तावित हुई हैं और निश्चित तौर पर इसका जो बेनिफिट है वो नॉर्थ इंडिया के फार्मर्स को बहुत अच्छे दामों के बढ़ोतरी के रूप में देखने को मिलेगा, क्योंकि इस समय पर नॉर्थ में कच्चे आलू जो मंडी में बिक रहे हैं नए, उनके रेट काफ़ी निचले स्तर पर चल रहे हैं। ऐसे में रेलवे द्वारा दोबारा से दो रैकों को मंजूरी देकर पंजाब से और दो रैकों को मंजूरी देकर यूपी से लोगों को यानी अर्थात किसानों को साधने का पूरा प्रयास किया है, जिससे उनका आलू जल्द से जल्द मंडी में पहुंचे तो उन्हें अच्छे दाम जो है वहां पर किसानों को मिले। तो ये बेस्ट बड़ी और धमाकेदार खुशखबरी थी जिससे किसानों का सीधा सीधा सरोकार था। किसान साथियों, इसके साथ ही बात करेंगे अब जो है मंडी भाव की, क्योंकि मंडी भाव आप लोगों के पास में होना बेहद ज़रूरी है। जब तक मंडी भाव नहीं आएंगे तब तक जो है वीडियो का मकसद ही अधूरा रहता है। तो ऐसे में अगर बात करें इस समय पर जो कि फर्रुखाबाद कन्नौज है, यहाँ पर जो है लूज क्वालिटी के आलू में थोड़ी आज बीस रुपये के प्रति कट्टे की गिरावट दर्ज की है, जबकि बेहतरीन क्वालिटी का उसमें जो है पचास से साठ रुपये प्रति कट्टा की तेजी देखी गई, यानी कि सौ रुपये से लेकर एक सौ बीस रुपये प्रति क्विंटल का आज जो है अच्छे आलू में उछाल है। और इसके साथ ही अगर हम बात करें बंगाल की मार्केट की, तो बंगाल की मार्केट में आज जो है कोई गिरावट भी नहीं है तो कोई उछाल भी नहीं है। स्थितियां पश्चिम बंगाल में बिल्कुल सामान्य हो गई हैं और ऐसे में किसानों के पास जितना भी आलू उनके पास में बचा हुआ है वो मौके को बनाएं। आने वाले दिनों में क्या स्थितियां होंगी क्या नहीं होंगी वो तो परमेश्वर ही जाने, लेकिन यहाँ पर मैं आप पश्चिम बंगाल के किसान साथियों को बिल्कुल ठोक के कह रहा हूँ, आलू आपका भी हज़ार रुपये कट्टा बिकेगा। और यकीन नहीं आ रहा है तो वीडियो भी सेव कर लेना।
और क्योंकि आपने देखा है कि उत्तर प्रदेश में एक हज़ार रुपये प्रति कट्टा जो है कोल्ड में रखा हुआ आलू बिक रहा है, तो आपका भी कोल्ड में ही रखा हुआ है। कुछ दो तीन परसेंट आलू जो पश्चिम बंगाल में बचा हुआ है तो उसके रेट भी अभी इस समय पर साढ़े छः सौ रुपये से लेकर सात सौ तीस रुपये प्रति कट्टा तक चल रहे हैं। और निश्चित तौर पर आने वाले दिनों में, यानी कि चार पाँच दिन बाद ही इसमें जो है बूम आना शुरू हो जाएगा। और सबसे बड़ा मेन फैक्टर बनेगा उसका आधे भारत में कल से होने वाली मौसमिक गतिविधियां, यानी भारी बारिश, ओलावृष्टि के चलते। क्योंकि जब ओलावृष्टि और भारी बारिश होगी तो नॉर्थ में जो खुदाई रुकेगी और खुदाई रुकेगी तो ऐसे में इसका जो पूरा प्रभाव जो है आलू के रेटों में पश्चिम बंगाल में पड़ेगा। पश्चिम बंगाल में इस समय जो है ट्रांसपोर्टेशन के माध्यम से आलू पहुंच रहा है, जिसकी वजह से पश्चिम बंगाल में स्थित मंडी जो है ना चालीस रुपये से लेकर सत्तर रुपये और तीसरे दिन जो है अस्सी रुपये प्रति कट्टा तक चढ़ने के बाद में अब स्थितियां बिल्कुल वहां पर नॉर्मल हो गई, यानी स्थिरता आ गई है, कोई डाउन नहीं है। तो ऐसे में यहाँ से और ज़्यादा चार पाँच दिन बाद तेजी आएगी। कई लोग पश्चिम बंगाल के बड़े परेशान हैं कि सोनू भाई क्या होगा। तो देखिए, हम तो आप लोगों को यही कहेंगे कि आप जो है पेशेंस रखें और जो है आलू जो है आपका हज़ार रुपये कट्टा भी बिकेगा। लेकिन अगर आपको लगता है कि हम, हमारा नुकसान हो सकता है तो आप स्वतंत्र हैं, हम कुछ नहीं कह सकते। लेकिन हमारे उत्तर प्रदेश में जिन किसान साथियों ने हमारे ऊपर विश्वास रखा था, ट्रस्ट रखा था, आज उनका आलू ग्यारह सौ रुपये प्रति कट्टा भी बिके हैं। और साउथ में इतनी डिमांड निकल कर आ रही है कि उसकी पूर्ति करना भी संभव नहीं हो पा रहा है, चाहे वो मुंबई हो, नासिक हो, कोल्हापुर हो, नागपुर हो या कोई भी मंडी हो, चेन्नई समेत कोई भी मंडी हो, पूर्ति करना असंभव हो रहा है। तो ऐसे में हमारे यहाँ पर जो है कोल्ड का आलू आज ग्यारह सौ इक्कीस रुपये प्रति कट्टा में बिका है। और यहाँ पर मैं आप लोगों को एक बात बता दूँ, उत्तर भारत में तीन मजबूत वेस्टर्न डिस्टर्बेंस कल से या जब आप वीडियो देख रहे होंगे तभी से एक्टिवेट होना शुरू हो जाएंगे और ये जो है अनवरत रूप से चौदह जनवरी तक चलते रहेंगे, यानी कि मकर संक्रांति तक। मकर संक्रांति के बाद ही मौसम साफ होगा और ऐसे में एक बड़ा हिस्सा उत्तर प्रदेश का इस बारिश की जद में होगा, हरियाणा भी होगा, पंजाब भी होगा। और कह नहीं सकते कि ये बारिश जो है कहीं विभीषिका ना पैदा कर दे, क्योंकि आलू अभी खुदाई में चल रहा है और आलू अभी जो है पक्की खोद होने वाली है अगले महीने से। तो ऐसे में अगर यहाँ पर पानी गिरा तो निश्चित रूप से एक बड़ा एरिया जो है बारिश की भेंट आलू का चढ़ जाएगा। तो निश्चित तौर पर आलू के रेटों में तेजी आएगी और तेजी इन मंदड़ियों का बाप भी नहीं रोक सकता। जितने बड़े जो है व्हाट्सएप फेसबुक ग्रुपों में ज्ञानी बन रहे हैं ना, इनकी ज्ञान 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 की बात है ना, इनके पिछवाड़े में घुसेड़ देगा सोनू चौधरी। निश्चित तौर पर आप ध्यान रखिएगा, ये सोनू चौधरी कहता है, इसे चौधरी की बात कहते हैं, इसे कोई फेल नहीं कर सकता है। तो यहाँ पर मैं दावे के साथ कह रहा हूँ, आपका आलू जो है अच्छे रेटों पर बिकेगा। और जो कच्चे आलू हैं तो कच्चे आलू में भी तेजी आएगी। और अब बात कर लेते हैं मंडी भावों की।
तो किसान साथियों, सबसे पहले हम बात करेंगे पश्चिम बंगाल से। तो पश्चिम बंगाल की ज़्यादातर मंडी, चाहे वो आपकी डाक बंगला हो, पाँच सौ दस रुपये प्रति कट्टा में है, सुरकालना छः सौ सत्तर रुपये प्रति कट्टा में है, सिंगूर की मंडी जो है आज जो है पाँच सौ सत्तर रुपये से लेकर छः सौ रुपये प्रति कट्टे में बिकी है, टरकेश्वर मंडी छः सौ सत्तर रुपये प्रति कट्टा में बिकी है, मेमारी की मंडी जो है सात सौ दस रुपये प्रति कट्टा में बिकी है। अगर बात करें आपकी कुछ और मंडियों की जो कि पश्चिम बंगाल से ही हैं, तो पश्चिम बंगाल की अगर हम बात करें तो यहाँ पर साफ दिखाई दे रहा है टरकेश्वर की मंडी, सुरकालना और ये वाली मंडी जो है, इनमें जो है बुरुद्वान की मंडी है। यहाँ पर जो है छः सौ सत्तर रुपये से लेकर सात सौ रुपये प्रति कट्टा में जो है आलू बिके हैं। और अगर बात करें वीरभूमि की तो साढ़े पाँच सौ रुपये, बुरुद्वान की बात करें तो छः सौ सत्तर रुपये, हुगली की बात करें तो किसान साथियों छः सौ पैंसठ रुपये प्रति कट्टा में बिकी है। यानी कि कोई भी गिरावट नहीं है तो कोई भी उछाल भी नहीं है, तो यानी स्थिरता है। तो कुल मिला के ऐसे में यहाँ से जो बारिश की गतिविधियाँ बढ़ेंगी छः तारीख से, वो निश्चित तौर पर आलू के रेटों को बढ़ाने का काम करेंगी और इसमें आप लोगों को कोई संशय भी नहीं होना चाहिए। किसान साथियों, बात करेंगे साउथ की मंडियों की, तो साउथ की मंडियों में भी आज जो है स्थिरता है, तेज़ी नहीं है लेकिन स्थिरता है। चेन्नई मंडी की बात करेंगे तो सैंतीस सत्तानवे आज <coughs> इक्कीस रुपये किलो से लेकर चौबीस रुपये किलो की दर पर बिके हैं। नॉर्मल सैंतीस सत्तानवे अठारह रुपये किलो से लेकर बीस रुपये किलो की दर पर बिके हैं। मदुरई मंडी की बात करेंगे सैंतीस सत्तानवे इक्कीस रुपये किलो से लेकर तेईस रुपये किलो। तिरछी की मंडी में सैंतीस सत्तानवे उन्नीस रुपये किलो से लेकर बाईस तेईस रुपये किलो। तिरुपति की मंडी में सैंतीस सत्तानवे बाईस रुपये किलो से लेकर पच्चीस रुपये किलो। तिरुवनंतपुरम मंडी में बाईस रुपये किलो से लेकर तेईस रुपये किलो तक आलू जो है यहाँ पर बिके हैं। किसान साथियों, यदि तेजी की बात करते हैं तो कुछ लोगों को बड़ा बुरा लगता है और ऐसे लोग जो हैं किसान हितैषी नहीं हो सकते। मैं दावे के साथ कह रहा हूँ, कई लोग जो हैं किसान हितैषी बन जाते हैं। और देखिए, कई लोग कहते हैं कि भाई यूट्यूबर यूट्यूबर जो है आलू नहीं बिकने देंगे। अरे यार, तुम्हें क्या मतलब है, तुम्हारी जेब से कुछ जा रहा है? अगर आज किसानों को चार पैसे कमाने का मौका मिल रहा है तो तुम्हारी क्यों सुलग रही है, तुम्हारी माँ बहनें क्यों एक हो रही है? क्या तुम्हारी माँ बहन को यूट्यूबर ही करने जा रहे हैं क्या? लेंगे यूट्यूबरों पर ठीकरा फोड़ते रहेंगे, जैसे कि इन्हीं के जीजा बैठे हों हम जो हैं। या ये गुंडागर्दी बंद कर दीजिए, नहीं तो तुम्हारी गुंडागर्दी तुम्हारे पिछवाड़े में घुसेड़ देंगे। यदि आपको लग रहा है कि हमें आलू बेचना तो बेचिए, लेकिन आप किसानों के ठेकेदार नहीं हो। बात करेंगे किसान साथियों विजयवाड़ा मंडी की, तो सैंतीस सतानवे बाईस रुपये किलो से लेकर चौबीस रुपये किलो तक बिके हैं। तीन सौ दो आलू इक्कीस रुपये किलो से लेकर तेईस रुपये किलो तक बिके हैं। गुंटूर की मंडी की बात करेंगे तो सैंतीस सत्तानवे अठारह रुपये किलो से लेकर बीस रुपये किलो तक बिके हैं। बेंगलोर की मंडी में आज जो है सैंतीस सत्तानवे बीस रुपये किलो से लेकर बाईस रुपये किलो की दर पर बिके हैं।
चिकमंगलुरु में आज सैंतीस सतानवे अठारह रुपये किलो से लेकर बीस रुपये किलो। हसन मंडी में सैंतीस सतानवे बीस रुपये किलो से लेकर तेईस रुपये किलो। हुबली मंडी में सैंतीस सतानवे अठारह रुपये किलो से लेकर उन्नीस रुपये किलो। दासनपुरा में सैंतीस सतानवे सोलह रुपये किलो से लेकर अठारह रुपये किलो। मैसूर की मंडी में सैंतीस सतानवे अठारह रुपये किलो से लेकर इक्कीस रुपये किलो। और हैदराबाद की मंडी में सैंतीस सतानवे अठारह रुपये किलो से लेकर तेईस रुपये किलो की दर पर बिके हैं। किसान साथियों, एक वर्ग यहाँ पर एक ऐसा भी है जो कि किसानों को अगर चार पैसे कमाने का मौका मिल रहा हो तो इनके पिछवाड़े बहुत जल्दी सुलग उठते हैं। ऐसे धधकते हैं इनके कलेजे, जैसे कि सोनू चौधरी या वैभव शर्मा जो है, सांप बन के इनके कलेजे पे बैठ गए हों। तो निश्चित तौर पर दोनों ही बैठे हुए हैं, दोनों ही कुंडली मार के बैठे हुए हैं, इन मंदड़ियों के सीने पर दाल दल रहे हैं। तो कैसे अच्छे लग जाएँगे ये लोग? और वैभव शर्मा तो अच्छा भी लग सकता है, लेकिन सोनू चौधरी तो अच्छा ही नहीं लगेगा, क्योंकि सोनू चौधरी तो कील घुसेड़ता है। हम हम कुछ लोग कहते हैं कि भाई तुम जो है लचीली बातें किया करो। क्यों करना है लचीली बातें? मैं कोई ब्लॉगर नहीं हूँ, मैं कोई यूट्यूबर नहीं हूँ, मैं एक पत्रकार हूँ। और सीधी सी बात है, सीधा कहना ही मेरा फायदेमंद रहता है, घुमा के कहूँ वो मेरे आप पे आता नहीं है। अगर आज मंडियों में तेजी है तो उस तेजी को हम बताएंगे। कुछ कोल्ड मालिक फोन करके कहते हैं अरे यार तुम जो है किसानों को भड़का रहे हो। अरे तुम्हें क्या लेना देना है भाई, तुम्हें अपने कोल्ड भाड़े से मतलब है। तुमने किसानों का ठेका ले रखा है, तुम्हारा टाइम चलता है मार्च से, मार्च से तुम्हारा टाइम चलता है नवंबर 30 तक कोल्ड का। इस दरमियान आपका किसान जो है आलू फेंके या बेके, आपको क्या मतलब निकल रहा है? आज पोजीशन यह है कि उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा BLIGHT फैली हुई है। आज एक स्थिति यह है कि उत्तर प्रदेश में सैंतीस सतानवे हो या हाइब्रिड आलू हो, पेड़ हो गया है दो दो ढाई ढाई तीन तीन फुट का, लेकिन नंबर ऑफ ट्यूमर्स बहुत कम और फलाव बस इतना। किसान खून के आंसू रो रहे हैं और इन लोगों को लग रहा है कि हम किसानों को कैसे लूटेंगे। निश्चित तौर पर लूट ही नहीं पाएंगे, क्योंकि किसान हमारा अब भोला भाला नहीं रहे, अब ईंट से ईंट बजाने वाले किसान हो गए हैं। और निश्चित तौर पर यूट्यूब के इतिहास में सोनू चौधरी रहेगा, तब तक किसान जो है ईंट क्या हथियार भी उठाने से गुरेज नहीं करेंगे। शोषण तुम लोग बहुत करते हो, लेकिन अब शोषण नहीं होने दिया जाएगा।
अब ऐसे कोल्ड स्टोरेज में किसानों का आलू रखवाया जाएगा जो कि किसानों के प्रति सिंपैथी रखते हैं। अगर किसान का आलू हज़ार रुपये कट्टा बिक रहा है तो कोल्ड मालिकों को बहुत खुशी होती है कि भाई हमारे कोल्ड स्टोरेज में एक हज़ार रुपये कट्टा बिका। ऐसे व्यापारी के जहाँ पर कोल्ड में आते होंगे, जहाँ पर वो किसानों को चार पैसे देते होंगे और दो पैसे खुद कमाते होंगे, तो ऐसे कोल्ड स्टोरेज में रखा जाएगा। और ऐसे कोल्ड स्टोरेज में इस बार आलू किसानों का आलू नहीं जाने देंगे, जहाँ पर सिर्फ चार सौ रुपये और पाँच सौ रुपये बिकवाने के किसानों के सपने देखे जाते हों। और किसानों से ये कहा जाता हो या हम यू वैभव शर्मा या सोनू चौधरी से ये कहा जाता हो ये आलू नहीं बिकने देंगे। ऐसे कोल्ड स्टोरेज में आपके आलू नहीं रखने देंगे, चाहे उनका ए ग्रेड ही आलू क्यों ना हो। अच्छी रेपुटेशन वाले कोल्ड स्टोरेजों में इस बार किसानों का आलू जाएगा। और यद्यपि वो किसान इस तरीके से अपने बढ़िया रेपुटेशन वाले, चाहे वो सी ग्रेड ही कोल्ड स्टोरेज क्यों ना हो, अगर उसमें ले जाएँगे ना तो निश्चित तौर पर एक बड़ा फायदा जो है हमारे आलू किसानों को मिलेगा ही मिलेगा। और यहाँ मैं दावे के साथ कह रहा हूँ, वैभव शर्मा कहे या ना कहे, लेकिन सोनू चौधरी कह रहा है कि वर्ष 2024 में आलू सोलह सौ रुपये प्रति कट्टा कोल्ड स्टोरेज से बिकेगा ही बिकेगा, और यह जून जुलाई के मध्य में संभव होगा। ध्यान रखना, वीडियो को भी सेव कर लेना कि सोनू चौधरी ने जून जुलाई के मध्य में कहा है, और जिस दिन जिस उसी समय पर जब बिकेगा तब सोनू चौधरी ही तुम्हारे बीच में मौजूद होगा। और वीडियो भी निकाल के रख लेना कि सोनू चौधरी ने ये कहा था कि सोलह सौ रुपये कट्टा कोल्ड से बिकेगा जून जुलाई के मध्य, और देखिए आज वो बिक रहा है। और यदि आप उसमें भी आनाकानी कर गए कि दो हज़ार बिकेंगे या तीन हज़ार बिकेंगे, तो निश्चित तौर पर फिर आप सोनू चौधरी के बिल्कुल भी करीब नहीं रहेंगे। और दो हज़ार हो या तीन हज़ार हो, लेना आपको ही है, हम ये मना नहीं कर रहे हैं, लेकिन समय रहते आलू की निकासी भी परस्पर करते रहिएगा, जिससे आपको आलू के अच्छे दाम जो है मिल सकें। तो बहरहाल किसान साथियों, वीडियो में मेरे साथ में इतना।